कैसे हो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का मेरी चैनल के ऊपर। दोस्तों पहली बार इस चैनल पे आए हो तो सब्सक्राइब कर लो और बेल बटन यूज़ कर लो ताकि आने वाले कोई भी वीडियो आपसे मिस ना हो जाए और पैसे कमाने का कोई भी मौका आप गंवा ना दो। अगर आपको भी आपके कोई स्टॉक के ऊपर कोई भी क्वेरी पूछना है या कोई भी डाउट है आपको, तो यहाँ पर एवरी वेडनेसडे को एंड सैटरडे या तो संडे को वीक में 2 बार हम लाइव सेशन करते हैं। आप यहाँ पर आइए, अपने क्वेश्चन पूछिए, मैं ज़रूर से आप लोगों को गाइड करूँगा। अभी आप लोगों को WhatsApp Group और Telegram में भी जुड़ना है तो डिस्क्रिप्शन में दोनों का लिंक अवेलेबल है, उसके ऊपर क्लिक करते ही आप हमारे साथ जुड़ जाओगे। सो ये स्टॉक के बारे में भी हम बात करते हैं तो एक बार 315 रुपीज़ के ऊपर से जब ये स्टॉक निकला था तो ऑलमोस्ट 70-80% का मूव यहाँ पर दे दिया और उसके बाद फिर एक छोटी सी रेंज में कंटिन्यूसली कामकाज यहाँ पर देखने को हमें मिल रहा है। और लंबे समय का भी मैं अगर चार्ट का स्ट्रक्चर देखता हूँ तो 2007 में इस स्टॉक ने 755 रुपीज़ का हाई बनाया था, लेकिन उसके बाद फिर कभी भी स्टॉक ने परफॉर्मेंस नहीं दिखाया है और मेजोरिटी टाइम्स 200 रुपीज़ और उससे भी लोअर लेवल यहाँ पर देखने को हमें मिल रहे थे। सो ये स्टॉक सिक्लिकल नेचर वाला स्टॉक है, वो क्लियरली हमें देखने को मिल रहा है। अब वीकली चार्ट्स का अगर मैं चार्ट की स्ट्रक्चर की अगर बात करता हूँ तो इतने इम्प्रेसिव चार्ट के स्ट्रक्चर है नहीं दोस्तों, ठीक है। सो ट्रेडिंग, स्ट्रिक्ट ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव किसी को काम करना है ये स्टॉक के ऊपर तो मैं ज़रूर से बताता हूँ, लेकिन आप जो भी लोग ये स्टॉक के अंदर काम करोगे प्लीज़ थोड़ी छोटी क्वांटिटी में काम कीजिएगा, क्योंकि स्टॉक का चार्ट का स्ट्रक्चर कुछ मतलब कंफर्मेशन वाला नहीं है, राइट, बहुत ही सॉलिड स्ट्रक्चर नहीं है। तो मैं ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव आपको बताता हूँ कि 540 से लेके 530 10 रुपीज़ के बीच में किसी को भी फुल क्वांटिटी में काम करना हो तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 520 रुपीज़ का। सो 540 से 530 के बीच में 100% क्वांटिटी में किसी को काम करना हो तो आप ज़रूर से काम कर सकते हो। और फिर क्लोजिंग बेसिस के ऊपर आपको एक स्टॉप लॉस मेंटेन करना है 524 रुपीज़ का। सो इतना रिस्क अगर ट्रेडिंग पर्सपेक्टिव आपको लेना है तो ज़रूर से ले सकते हो, बट जिनका पर्सपेक्टिव ट्रेडिंग का हो वही ये स्टॉक के अंदर काम कीजिएगा। अगर आपका लॉन्ग टर्म का विज़न है तो प्लीज़ इस स्टॉक से थोड़ा दूर रहिएगा आप लोग।
मैं जो भी एनालिसिस कर रहा हूँ उसका डेमो लेक्चर का लिंक डिस्क्रिप्शन में डाला गया है, वो वीडियो देखिए, नॉलेज एक्वायर कीजिए, फिर काम कीजिए। कोई भी एक मेंटर चूज कीजिए, सीखिए और सीखने के बाद काम कीजिए।